Hello students, welcome again. Last lecture के अंदर हम लोगों ने पॉलिनेशन से रिलेटेड सारे, अ, इवेंट्स को डिस्कस कर लिया था। हमने देखा था कि वैसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो किसको प्रमोट करते हैं, जो, अ, सेल्फ पॉलिनेशन को प्रमोट करते हैं, वैसे कौन से इवेंट है जो क्रॉस पॉलिनेशन को प्रमोट करते हैं। एंड देन हम लोगों ने आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के स्टेप्स को डिस्कस करा था। ठीक है, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे Fertilization कैसे होता है, Fertilization को डिस्कस करेंगे। बट Fertilization पढ़ने से पहले हम देखेंगे कि प्री फर्टिलाइजेशन यानी Fertilization से पहले होता क्या है, उसको एक बार हम रिकॉल करेंगे। हालाँकि हम लोगों ने सारा कुछ जो कि Fertilization से पहले होता है वो सब कुछ हमने डिस्कस करा हुआ है। हमने मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को डिटेल में स्टडी किया, फीमेल रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को स्टडी किया, एंथर का स्ट्रक्चर, ओव्यूल का स्ट्रक्चर, हर कुछ को हमने डिस्कस किया। एंड हमने फिर पॉलिनेशन देखा एंड हमने इवन पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन कैसे होता है, मेल गैमेट का फॉर्मेशन कैसे होता है, एग कैसे फॉर्म होता है, ये सब कुछ डिस्कस कर लिया था। लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने ये भी देखा कि किस तरह से आर्टिफिशियली हम हाइब्रिडाइज कराते हैं। क्लियर? सो हमने, अ, सारे लेक्चर्स में, अभी तक के लेक्चर्स में Fertilization से पहले क्या होता है उन सारे इवेंट्स को हमने डिस्कस कर लिया। एक बार हम देख लेते हैं कि Fertilization से पहले इवेंट एक्चुअली में होता क्या है और किस तरह से, अ, जो पॉलन ट्यूब फॉर्म हुआ था वो पॉलन ट्यूब एग तक पहुँचता है, उनको हम यहाँ डिस्कस करेंगे। सो, हम यहाँ डिस्कस करेंगे pollen pistil interaction. What is pollen pistil interaction? Pollen pistil interaction के अंदर वो सारे इवेंट आते हैं। कब से कब तक का इवेंट आता है ये हमें जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे फॉल होता है तब से लेकर के जब पॉलन ट्यूब एंट्री लेता है ओव्यूल में तब तक का जो भी इवेंट है सारे इवेंट को हम बोलते हैं pollen pistil interaction. कहने का मतलब it include all the events from falling of pollen grain on stigma. Stigma पे पॉलन ग्रेन गिर रहा है तब से up to the entry of pollen tube inside the ovule. Pollen tube जब तक ओव्यूल के अंदर एंट्री नहीं ले लेता है तब तक जितने भी इवेंट्स आएँगे उसे हम बोलेंगे pollen pistil interaction. क्लियर? अब इनके बीच जो जो स्टेप्स होते हैं उन्हें हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, सबसे पहला तो formation of pollen tube. Pollen tube का फॉर्मेशन कैसे हो रहा था हम लोगों ने डिस्कस किया था, याद होगा आपको। वेजिटेटिव ट्यूब सेल जो था वो किसको फॉर्म कर रहा था, पॉलन ट्यूब। और जनरेटिव सेल क्या फॉर्म कर रहा था, दो मेल गैमेट। ठीक है ना, and generative cell divides to form a pair of male gamete. ये हमने डिस्कस करा हुआ है कैसे हुआ था, एसिमेट्रिकली डिवाइड किए थे ये सब।
उसके बाद दूसरा event, cap block zone of pollen tube. Pollen tube जो हमने देखा था उसका जो कैप ब्लॉक जोन था उसमें गोल्गी बॉडी बहुत ज्यादा होता है और वो क्या सिक्रीट करता है, पेक्टिनेज। वेरी इंपॉर्टेंट, क्या सिक्रीट करेगा, पेक्टिनेज एंजाइम, जो कि पेक्टिन को डाइजेस्ट करता है, यानी which dissolve cells of style. Style के सेल्स को ये डिसॉल्व करता है ये एंजाइम, जिससे जो पॉलन ट्यूब है, अ, आसानी से पास कर जाता है और साथ-साथ न्यूट्रिशन भी मिलता है। क्लियर? सो याद रखिएगा पॉलन ट्यूब का जो कैप ब्लॉक जोन है वो रिच होता है गोल्गी बॉडी में, वो सिक्रीट करता है पेक्टिनेज जो कि डिसॉल्व करेगा स्टाइल के सेल्स को फॉर पैसेज एंड न्यूट्रिशन। इसके बाद तीसरा इवेंट क्या होगा, growth movement of pollen tube is chemotropic and male gamete through pollen tube is siphonogamy. यानी जो, अ, पॉलन ट्यूब का मूवमेंट आप देख रहे हो वो केमिकल के थ्रू हो रहा है, यानी केमिकल उनको क्या कर रहे हैं, स्टिमुलेट कर रहे हैं, जिसके थ्रू वो आसानी से मूव कर पा रहे हैं। तो इसीलिए हम लिख रहे हैं growth movement of pollen tube is chemotropic. And जो मेल गैमेट पॉलन ट्यूब के थ्रू जा रहा है इसे हम बोलते हैं सिफनोगैमी। क्लियर? सो तीसरा, सबसे पहला तो पॉलन ट्यूब फॉर्म होगा, मेल गैमेट फॉर्म होगा, फिर ये कैसे स्टाइल्स के थ्रू ट्रांसफर होंगे, तो पॉलन ट्यूब के कैप ब्लॉक जोन में क्या होता है, गोल्गी बॉडी होता है जो कि पेक्टिनेज रिलीज करता है, जो कि हेल्प करता है पैसेज एंड न्यूट्रिशन में, ठीक है ना। तीसरा हमने देखा जो पॉलन ट्यूब मूव हो रहा है वो केमिकल स्टिमुलेट कर रहे हैं जिससे मूव हो रहा है, and male gamete pollen tube के अंदर है, तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, मूवमेंट जो हो रहा है वो सिफनोगैमी। इसके बाद next, entry of pollen tube inside the ovule most commonly through the micropyle is porogamy. बच्चों हम लोगों ने पहले भी ये डिस्कस करा हुआ है कि जो पॉलन ट्यूब है वो ओव्यूल में कौन से साइड से एंट्री लेता है, तो माइक्रोफाइल, ज्यादातर केसेस में माइक्रोफाइल रीजन से ही एंट्री लेता है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, पोरोगैमी, ठीक है। And the next one is the tip of pollen tube burst to release the male gamete. जैसे ही वो एंट्री लेगा माइक्रोफाइल रीजन से, तो जो पॉलन ट्यूब का टिप था वो बर्स्ट हो जाता है और जो दो मेल गैमेट थे वो रिलीज हो जाएँगे, ठीक है। And one more important thing, हमने देखा था फिलीफॉर्म एपरेटस। जब हमने ओव्यूल का स्ट्रक्चर देखा था तो वहां हमने, अ, not ovule, female gametophyte का जो स्ट्रक्चर देखा था उसमें हमने देखा था कि सिनर्जिड्स हमें नीचे मिल रहे थे माइक्रोफाइल रीजन के टुवर्ड, तो सिनर्जिड्स में थिकनिंग था प्रेजेंट, सेलुलर थिकनिंग, जो कि था फिलीफॉर्म एपरेटस। काम उसका होता है कि जो पॉलन ट्यूब एंट्री लेता है उसको गाइड करना, ठीक है ना। सो, तो फिलीफॉर्म एपरेटस क्या है, cellular thickening of synergid.
Toward micropyle which guides the entry of pollen tube. Pollen tube के एंट्री को क्या करता है, गाइड करता है। मतलब हुआ क्या, Fertilization से पहले हुआ क्या, जब पॉलिनेशन हो गया तो पॉलिनेशन हो गया मींस स्टिग्मा पे पॉलन ग्रेन आकर के आ गया है। अब क्या होगा, पॉलिनेशन के बाद पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होगा, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है कैसे पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, और उसमें क्या होंगे, मेल गैमेट फॉर्म होंगे बाय जनरेटिव सेल, ठीक है। उसके बाद जो पॉलन ट्यूब है, पॉलन ट्यूब में जो कैप ब्लॉक जोन है वो गोल्गी बॉडी उसमें ज़्यादा होता है, जिसके कारण वो पेक्टिनेज रिलीज करता है जो कि हेल्प करता है पॉलन ट्यूब को के मूवमेंट में, ठीक है। मतलब उससे क्या हो रहा है, जो सेल्स ऑफ स्टाइल है वो डाइजेस्ट हो जा रहा है, डिजोल्व हो जा रहा है, जिससे हो क्या रहा है, आसानी से वो पास कर जा रहा है और न्यूट्रिशन भी उससे उसको मिल रहा है। क्लियर। इसके बाद अगर मूवमेंट पूछा जाए, जो ग्रोथ मूवमेंट होता है पॉलन ट्यूब का वो कैसा होता है, तो कीमोट्रॉपिक। क्यों? क्योंकि केमिकली केमिकल्स उनको क्या कर रहे हैं, स्टिमुलेट कर रहे हैं और जिससे मूवमेंट हो पा रहा है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट हमने देखा मेल गैमेट किस कहाँ है, पॉलन ट्यूब के अंदर, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इस मूवमेंट को सिफनोगैमी। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट क्या हो रहा है, पॉलन ट्यूब एंट्री ले रहा है, किसके थ्रू, माइक्रोफाइल रीजन के थ्रू एंट्री लेगा, ये हमने पहले भी पढ़ा है। ज्यादातर केसेस में किसके थ्रू एंट्री लेता है, माइक्रोफाइल रीजन के थ्रू, और इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, पोरोगैमी। एंड जैसे ही एंट्री लेगा जो पॉलन ट्यूब है वो बर्स्ट हो जाएगा, बर्स्ट होने के बाद क्या रिलीज हो जाएगा, मेल गैमेट। और ये जो एंट्री है इसको गाइड कौन करेगा, फिलीफॉर्म एपरेटस, जो कि सिनर्जिड्स में प्रेजेंट होता है। सिनर्जिड्स का सेलुलर थिकनिंग था, हमने देखा था फीमेल गैमेटोफाइट के स्ट्रक्चर में। क्लियर। तो ये सारे इवेंट्स Fertilization से पहले होंगे और पॉलिनेशन के बाद होंगे, ये हमें याद रखना है। इसमें ये वाला जो प्रोसेस है ये हमने ऑलरेडी डिस्कस पहले करा हुआ है, ये सारे इवेंट्स को आपको लर्न करना है, ठीक है। सो, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। फिर अब हम देखेंगे Fertilization, जो सेक्सुअल uh, रिप्रोडक्शन का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो हम देखेंगे कैसे होता है। क्लियर। तो you please note it down first. So students, अब हम देखते हैं Fertilization इवेंट को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो Fertilization होता है, यहाँ पे Fertilization जो है ये दो तरीके से होगा। कैसे? दो बार होगा Fertilization, इसीलिए हम यहाँ यूज करते हैं टर्म डबल Fertilization। तो एक जो Fertilization होगा ये हम सब जानते हैं, इसे हम बोलते हैं सिनगैमी, सिनगैमी, या इसे और हम बोल सकते हैं जनरेटिव Fertilization, जनरेटिव Fertilization।
Fertilization यहाँ होता क्या है? जैसा कि हम जानते हैं कि अभी हमने देखा कि जो पॉलन ट्यूब था उसमें दो मेल गैमेट थे और पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर एंट्री लेता है और बर्स्ट करता है, ठीक है। बट जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसमें एग कितना है? एक। तो एक मेल गैमेट एक एग के साथ फ्यूज करता है तो इसे हम बोलते हैं सिनगैमी या जनरेटिव Fertilization. यानी यहाँ पे क्या हुआ, one male gamete, one male gamete जिसकी प्लॉइडी आपको याद होगी, क्या होता है, हैप्लॉइड होता है ना, तो ये एन, ये फ्यूज किसके साथ करेगा, एग सेल के साथ, ठीक है, इस ये भी कितना, एन। अब इन दोनों के बीच क्या हुआ, फ्यूजन हुआ, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, सिनगैमी बोल रहे हैं, तो क्या फॉर्म होगा, जाइगोट। क्या फॉर्म होगा, जाइगोट, जो कि क्या हो जाएगा, डिप्लॉइड, टू एन। क्लियर। और फर्दर हम आगे देखेंगे जाइगोट से क्या फॉर्म होगा, एम्ब्रायो। क्लियर। सो एक Fertilization तो ये हुआ, ये पहला Fertilization. दूसरा Fertilization, यहाँ जैसा कि हम यहाँ मेंशन कर रहे हैं, कितना मेल गैमेट फॉर्म हुआ था, जनरेटिव सेल ने दो मेल गैमेट फॉर्म किए थे, जिसमें से एक मेल गैमेट तो एग के साथ फ्यूज हो गया। दूसरा मेल गैमेट क्या करता है, सेकेंड जो हम देख रहे हैं इसे हम बोलते हैं ट्रिपल Fusion. क्या बोलते हैं, ट्रिपल Fusion. ट्रिपल Fusion इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे तीन न्यूक्लियस क्या हो रहे हैं, फ्यूज हो रहे हैं, ट्रिपल Fusion. यहाँ पे क्या होगा, एक मेल गैमेट जो बचा हुआ था, वन मेल गैमेट, और ये फ्यूज किसके साथ होता है, ये फ्यूज होता है, याद होगा आपको हम लोगों ने जो फीमेल गैमेटोफाइट बनाया था उसमें हमने एक सेंट्रल सेल बनाया था जिसमें दो पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट थे। तो ये किसके साथ फ्यूज होता है, ये फ्यूज होता है पोलर न्यूक्लियाई के साथ। किसके साथ फ्यूज हो रहा है, polar nuclei which is N plus N, जिसमें दो न्यूक्लियस क्या थे, प्रेजेंट थे। अब ये जो पोलर न्यूक्लियाई है इसे हम क्या बोलते हैं, अब सेकेंडरी न्यूक्लियस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सेकेंडरी न्यूक्लियस, जो कि हो जाएगा two N, N plus N क्या हो जाएगा, टू एन। तो एक मेल गैमेट किसके साथ फ्यूज कर रहा है, सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ। तो अब यहाँ पे क्या बन रहा है, पी ई एन, ठीक है। वन मेल गैमेट ये कैसा है, हैप्लॉइड, ये कितना है, two N. P E N क्या है, primary endosperm nucleus, primary endosperm endosperm nucleus, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री एन, यहाँ पे टू एन और ये N fuse to form three N, और फाइनली इससे क्या आपको मिलता है, endosperm, जिसके बारे में हम आगे देखेंगे कि endosperm जो है ये क्या करता है, डेवलपिंग एम्ब्रायो को नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम करता है। क्लियर? सो ट्रिपल फ्यूजन से क्या फॉर्म होगा, endosperm, और सिनगैमी से यानी जनरेटिव Fertilization से क्या फॉर्म होगा, जाइगोट। क्लियर? ट्रिपल फ्यूजन को हम दूसरा बोल सकते हैं वेजिटेटिव Fertilization। क्लियर? सो यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है Fertilization में, एक मेल गैमेट एग के साथ फ्यूज करेगा which form zygote which is diploid, and one male, one other male gamete fuse with polar nuclei which is secondary nucleus which is diploid, and both get fused to form primary endosperm nucleus which is triploid यानी 3n, and primary endosperm nucleus develops to form endosperm which provide nourishment to the developing embryo. ये आगे हम लोग देखेंगे। क्लियर? सो Fertilization यहाँ पे कैसा हो रहा है, डबल Fertilization हो रहा है। कौन सा Fertilization हो रहा है, डबल Fertilization, यानी Fertilization दो बार हो रहा है, एक सिनगैमी और दूसरा ट्रिपल फ्यूजन। तो डबल Fertilization क्या होता है ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। डबल Fertilization अगर पूछा जाए what is double Fertilization, तो हो क्या रहा है, एक जो मेल गैमेट है वो एग के साथ फ्यूज कर रहा है और दूसरा जो मेल गैमेट है वो सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज कर रहा है। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम देखते हैं कि Fertilization के बाद जो कौन-कौन से स्ट्रक्चर किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, एंड then हम लोग देखेंगे endosperm के बारे में डिटेल में, और फिर हम लोग पढ़ेंगे कि जो एम्ब्रायो है इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, कैसे कैसे जो एम्ब्रायो है वो कौन-कौन से स्ट्रक्चर को फॉर्म करता है। क्लियर? तो पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। सो स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि Fertilization के बाद जो भी स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए हैं उनका क्या होता है। ठीक है, सो यहाँ जो स्ट्रक्चर्स हम देख रहे हैं जो Fertilization से पहले थे, आफ्टर Fertilization उनमें क्या चेंजेस आता है। तो जैसा कि हम देख रहे हैं जो ओवरी था Fertilization से पहले वो Fertilization के बाद कन्वर्ट हो जाता है फ्रूट में, यानी ओवरी कन्वर्ट इनटू फ्रूट। उसी तरह ओवरी वॉल की बात करें तो ये किसमें कन्वर्ट होगा, ऑब्वियस सी बात है ओवरी अगर फ्रूट में कन्वर्ट हो रहा है तो जो ओवरी वॉल है किसमें कन्वर्ट होगा, फ्रूट वॉल में, और इसे हम यहाँ क्या बोलेंगे, पेरिकार्प बोलेंगे। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं ओव्यूल। जो ओव्यूल है वो किसमें कन्वर्ट होगा, सीड में कन्वर्ट होगा, यानी आफ्टर Fertilization जो ओव्यूल होता है उसे हम क्या बोलते हैं, सीड बोलते हैं।
अब ओव्यूल को हम सीड बोल रहे हैं तो ओव्यूल के जो वॉल लेयर थे उन्हें हम क्या बोलते थे? इंटेगुमेंट। तो जो आउटर इंटेगुमेंट था यहाँ क्या हो जाएगा? आउटर सीड कोट, जिसे हम बोलेंगे टेस्टा। एंड उसी तरह जो इनर इंटेगुमेंट यानी इनर वॉल लेयर था ओव्यूल का, उसे हम आफ्टर Fertilization क्या बोलेंगे? इनर सीड कोट यानी टेगमेन। क्लियर? उसके बाद नसेलस की बात करें, very very important, NEET exam में रिसेंटली इससे क्वेश्चन आया है। इसमें क्या होता है, जनरली जो नसेलस है वो डिजनरेट हो जाता है, but it persist to form, क्या फॉर्म करेगा? पेरिस्पर्म। यही क्वेश्चन आया था, ठीक है ना। तो ये कौन कर रहा है? नसेलस। क्लियर? इसके बाद next is antipodal. Antipodal cells याद होगा आपको, जो हमें एम्ब्रायोसैक में मिला था वो क्या हो गया? डिजनरेट हो जाएँगे। सिनर्जिड भी डिजनरेट हो जाएगा। पोलर न्यूक्लियाई हमने देखा अभी Fertilization से कि पोलर न्यूक्लियाई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? endosperm में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? endosperm में। एंड जो एग था वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? जायगोट में। और ये जायगोट फिर further develops to form embryo. हम देखेंगे कि एम्ब्रायो जो है, एम्ब्रायो का डेवलपमेंट कैसे होता है और उनसे किस तरह से रेडिकल, प्लूमुल यानी जो कि रूट और शूट का फॉर्मेशन करते हैं वो स्ट्रक्चर्स फॉर्म होते हैं। तो ये हम डिटेल में स्टडी करेंगे। क्लियर? उससे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो endosperm है इसके टाइप्स और endosperm होता क्या है। ये तो आप समझ गए होंगे कि endosperm क्या है। तो ट्रिपल फ्यूजन से जो स्ट्रक्चर फॉर्म होता है उसे हम क्या बोलते हैं? endosperm बोलते हैं। क्लियर? और इसका काम क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया, डेवलपिंग एम्ब्रायो को नरिशमेंट प्रोवाइड करना। ठीक, सो आप इसको नोट डाउन कीजिए। फिर हम अब स्टडी करेंगे सबसे पहले endosperm के बारे में डिटेल में। You please note it down first. So students, अब हम डिस्कस करेंगे endosperm के बारे में। सबसे पहले हम देखते हैं, समझते हैं व्हाट इज endosperm. तो जैसा कि हमने देखा endosperm क्या है, हम पढ़ रहे हैं flowering plant angiosperm. तो angiosperm में इसे हम कैसे डिफाइन करेंगे, what is endosperm? It is a, it is a triploid tissue. कैसा टिश्यू है ये? ट्रिप्लॉइड टिश्यू है। ट्रिप्लॉइड टिश्यू क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि ये कितना था, थ्री एन था इसका प्लॉइडी, ठीक है। तो it is a triploid tissue formed after, कब फॉर्म होता है? फॉर्म्ड आफ्टर ट्रिपल फ्यूजन। हमने देखा ट्रिपल फ्यूजन अभी थोड़ी देर पहले, तो ट्रिपल फ्यूजन से क्या हो रहा है, ये फॉर्म हो रहा है। काम क्या होता है? Which provide, which provide nourishment, nourishment to the to the developing developing embryo. Developing embryo को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। ये हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जब हम पढ़ेंगे कि कैसे एम्ब्रायो का डेवलपमेंट होता है डायकॉट्स में या मोनोकॉट्स में, तो वहाँ हम देखेंगे कि endosperm किस तरह से नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। क्लियर? सो, ये क्या है, यहाँ हमने क्लियरली डिफाइन कर लिया। ये पहले ही हम समझ चुके थे कि ये एक ट्रिप्लॉइड टिश्यू है। कैसे ट्रिप्लॉइड टिश्यू है, तो हमने देखा कि ट्रिपल फ्यूजन से ये फॉर्म होता है, तो इसकी प्लॉइडी क्या है एंजियोस्पर्म में थ्री एन है, which provide nourishment to the developing embryo. काम क्या होता है, डेवलपिंग एम्ब्रायो को नरिशमेंट प्रोवाइड करना। अब हम यहाँ बार-बार क्यों मेंशन कर रहे हैं कि ये एंजियोस्पर्म में ही ट्रिप्लॉइड टिश्यू है, ऐसा इसलिए क्योंकि अलग-अलग प्लांट्स में इसकी प्लॉइडी अलग-अलग होती है। जैसे हम यहाँ लिख रहे हैं प्लॉइडी, ठीक है, और यहाँ हम मेंशन करेंगे प्लांट्स, ठीक है। जैसा कि अगर हम बात करें जिम्नोस्पर्म्स में, तो जिम्नोस्पर्म्स में हमें पता है, हमने प्लांट किंगडम में डिस्कस करा हुआ है इलेवेंथ के अंदर कि endosperm जो है जिम्नोस्पर्म में Fertilization से पहले फॉर्म होता है। तो Fertilization से पहले फॉर्म होता है तो वहाँ जो इसकी प्लॉइडी होती है वो होती है एन। क्यों? क्योंकि ये Fertilization से फॉर्म नहीं हो रहा है, Fertilization से पहले फॉर्म हो रहा है। तो प्लॉइडी क्या होगी, एन। ये किसमें होता है, इन जिम्नोस्पर्म। रीजन हम यहाँ जरूर मेंशन करेंगे, in gymnosperm it is formed, it is formed before fertilization. Fertilization से पहले फॉर्म हो रहा है, इस कारण से जो इसकी प्लॉइडी है वो क्या है, एन है। क्लियर? कुछ प्लांट्स में जो इसकी प्लॉइडी है वो टू एन भी होती है, जैसे किसमें होता है, ऑइनोथेरा में होता है, ठीक है। इन ऑइनोथेरा प्लॉइडी क्या होगा, टू एन। फिर थ्री एन किसमें होता है बच्चों, थ्री एन तो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं एंजियोस्पर्म में। एंजियोस्पर्म में क्या होता है, थ्री, थ्री एन होता है। क्यों होता है, in most of the angiosperm, in most of the angiosperm, क्योंकि Fertilization के बाद क्या हो रहा है, ये फॉर्म हो रहा है, और इसमें क्या हो रहा है, सेकेंडरी न्यूक्लियस यानी पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज कर रहे हैं मेल गैमेट के साथ, तो क्या फॉर्म कर रहे हैं, थ्री एन यानी ट्रिप्लॉइड टिश्यू फॉर्म कर रहे हैं, which is endosperm, ठीक है। फिर कुछ में जो इसकी प्लॉइडी होती है वो फाइव एन होती है। फाइव एन किसमें हमें देखने को मिलता है, तो ये हमें देखने को मिलेगा पेनिया में। एंड नाइन एन भी प्लॉइडी हमें देखने को मिलता है endosperm का, जो कि हमें देखने को मिलता है पेपरोमिया में।
बच्चों ये प्लॉइडी हम इसलिए मेंशन कर रहे हैं क्योंकि नीट एग्जाम में इससे क्वेश्चन आया था कि नाइन एन प्लॉइडी इनमें से किसे में देखने को मिलता है endosperm का, तो ये इसमें ऑप्शन था पेपरोमिया। उसी तरह फाइव एन का क्या हो जाएगा, पेनिया। थ्री एन हमें पता है ज़्यादातर एंजियोस्पर्म में थ्री एन ही होता है, ऑइनोथेरा में टू एन और जिम्नोस्पर्म में N because it is form before fertilization. Clear? So this is endosperm. आप इसको नोट डाउन करिए, फिर हम endosperm के टाइप्स को डिस्कस करते हैं। सो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप्स ऑफ endosperm. Endosperm होता क्या है ये हम समझ चुके हैं। अब टाइप्स देखते हैं। टाइप्स में सबसे पहले आ जाता है nuclear endosperm. Nuclear endosperm for example हमें देखने को मिलता है, कॉमन होता है पहली चीज़ तो एंजियोस्पर्म में, सबसे ज़्यादा एंजियोस्पर्म में आपको कौन सा endosperm देखने को मिलेगा, न्यूक्लियर endosperm. जैसे कोकोनट आपने देखा होगा, कोकोनट में जो लिक्विड मिलता है, लिक्विड endosperm, उसे ही हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर endosperm. क्या है वो, टाइप है न्यूक्लियर endosperm का, मतलब जो लिक्विड कोकोनट में हमें देखने को मिलता है, देखते होंगे वो हाईली न्यूट्रिशियस होता है, ठीक है ना। तो इसमें होता क्या है, ये endosperm कैसे फॉर्म हो रहा है, इसमें फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो रहा है, न्यूक्लियस फ्रीली डिवाइड कर रहे हैं विदाउट वॉल फॉर्मेशन, यानी free nuclear division in PEN यानी primary endosperm nucleus not followed by wall formation. Wall formation नहीं होता है, सिर्फ न्यूक्लियस ही क्या करते हैं, लगातार डिवाइड करते रहते हैं, ठीक है। तो जिससे क्या फॉर्म हो रहा है, सिर्फ लिक्विड आपको मिल रहा है, और ये आपका एग्जाम्पल है कोकोनट का, ठीक है। ये ज़्यादातर आपको एंजियोस्पर्म में ही देखने को मिलता है न्यूक्लियर endosperm. सिंपली समझिएगा what is nuclear endosperm. Nuclear endosperm मतलब वैसा endosperm जिसमें जो पीईएन है, इसमें जो डिवीजन हो रहा है उसमें न्यूक्लियस फ्रीली डिवाइड कर रहा है, वॉल फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, यानी साइटोकाइनेसिस आप बोल सकते हो नहीं हो रहा है, ठीक है। इसके बाद दूसरा है सेलुलर endosperm, जैसे धतूरा, पेट्यूना, या आप बोल सकते हो कोकोनट का सॉलिड पार्ट, ये भी एडिबल होता है ना। सो सेलुलर endosperm में क्या होगा, न्यूक्लियर डिवीजन तो होगा ही होगा, फॉलोड बाय वॉल फॉर्मेशन, यानी वॉल का भी फॉर्मेशन हो रहा है, यानी साइटोकाइनेसिस भी यहाँ हमें देखने को मिल रहा है। तो second type is cellular endosperm. Third is helobial endosperm, ये हमें देखने को मिलता है एस्फोडेलस में। इसमें क्या होगा, पहले तो न्यूक्लियर डिवीजन होगा जिसमें वॉल का भी फॉर्मेशन होगा, बट इसके बाद क्या होता है, न्यूक्लियर डिवीजन होता है बिना वॉल फॉर्मेशन के, यानी पहले न्यूक्लियस का डिवीजन हो रहा है, अ, विथ वॉल फॉर्मेशन एंड दोबारा से फ्रीली न्यूक्लियस डिवाइड करें बिना वॉल फॉर्मेशन के, यानी ये इंटरमीडिएट है इन दोनों के बीच का, न्यूक्लियर endosperm और सेलुलर endosperm के बीच का इंटरमीडिएट है, इसे हम बोल रहे हैं हेलोबियल endosperm. ये आपको देखने को मिलता है एस्फोडेलस में, ठीक है। सो ये तीन टाइप है, और भी दो टाइप हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट उनके बारे में भी हम देख लेते हैं, एक बार लिख लेते हैं कि और कौन-कौन से टाइप्स हैं जो endosperm के हमें देखने को मिलते हैं। पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिए।
सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो टाइप है endosperm का, that is ruminant endosperm. ये हमें देखने को मिलता है अरेका, डेट पाल्म, इन सब में हमें देखने को मिलता है रूमिनेंट endosperm. जैसा कि हमने देखा न्यूक्लियर endosperm कैसा होता है, ऑलमोस्ट लिक्विड जैसा होता है क्योंकि उसमें वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता है। दूसरा हमने सेलुलर endosperm देखा था, सॉलिड endosperm कोकोनट का, ठीक है। फिर हमने हेलोबियल endosperm देखा जो कि दोनों का इंटरमीडिएट होता है, ठीक है ना। तीसरा हमने देखा रूमिनेंट endosperm. ये कैसा endosperm है? वैसा endosperm हैविंग अनइवन सरफेस, मतलब वैसा endosperm जिसमें आपको अनइवन सरफेस देखने को मिलता है उसे हम बोलते हैं ruminant endosperm. Next is mosaic endosperm. Endosperm having patches of different colour, यानी वैसा endosperm जिसमें, अ, गुच्छे हो अलग-अलग कलर्स के, तो उसे हम क्या बोलेंगे? Mosaic endosperm. जैसे मेज, मेज में हमें क्या, क्या देखने को मिलता है? वैसा endosperm देखने को मिलता है जिसमें गुच्छा होता है अलग-अलग कलर्स का, ठीक है ना। सो इसे हम क्या बोलेंगे? Mosaic endosperm. तो these all are the types of endosperm. One more important thing जो हमें लर्न होना चाहिए, जो कि हमने मॉर्फोलॉजी में भी देखा है, एल्यूरोन लेयर। ये भी क्या होता है? ट्रिप्लॉइड, क्योंकि ये है क्या? Outer most layer of endosperm. Endosperm का सबसे बाहर का लेयर है, becomes nutritionally specialised and rich in protein. Protein इसमें बहुत ज़्यादा होता है and is called aleurone layer, और इसी कारण इसे हम क्या बोलते हैं? एल्यूरोन लेयर, क्योंकि प्रोटीन इसमें बहुत ज़्यादा होता है, हाईली न्यूट्रिशियस होता है इस कारण से, ठीक है। So this is all about endosperm. तो हमने endosperm देख लिया कैसे फॉर्म होता है, कितने टाइप्स होते हैं। अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस जो हैं उसे डील करते हैं कि, अ, क्योंकि जो क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका है उसके लिए हम कुछ फॉर्मूला यहाँ पे आपको बताएँगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और उनसे रिलेटेड फॉर्मूला। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि जो एम्ब्रायो है उसमें डेवलपमेंट कैसे होता है। डायकॉट का अलग देखेंगे, मोनोकॉट का अलग देखेंगे। तो पहले आप इसको पहले नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम कुछ क्वेश्चंस जो हैं इनसे रिलेटेड उनको सॉल्व कर लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन is कि अगर मेल प्लांट फोर एन है और फीमेल प्लांट टू एन है, then what will be the ploidy of following structures. ये सारे जो स्ट्रक्चर्स दिए हैं इनकी प्लॉइडी क्या होगी। तो ये क्वेश्चन जनरली एग्जाम में आता है कि, आ, अगर मेल प्लांट की प्लॉइडी ये है, फीमेल प्लांट की प्लॉइडी ये है, तो इन सारे स्ट्रक्चर्स की इनमें से कोई भी एक स्ट्रक्चर दे देगा, इसकी प्लॉइडी क्या होगी। तो ये आपको जानना चाहिए, because अगर आप इन सबके प्लॉइडी के बारे में जानते हो तो ही आप बता पाओगे कि endosperm की प्लॉइडी क्या है या जायगोट की प्लॉइडी क्या है। तो जैसा कि हमने अभी तक पढ़ा, हमने मेल प्लांट जो लिया था, जो हमने पूरे मेल प्लांट को डिस्कस किया था, वो क्या था, था डिप्लॉयड था, टू एन था।
यहाँ मेल प्लांट हमने क्या लिया है, फोर एन, और female plant as it is two N लिया है। तो अगर मेल प्लांट फोर एन है तो पॉलन मदर सेल भी क्या होगा, फोर एन होगा ना, बिकॉज जैसा कि हमने देखा था कि मेल प्लांट को हमने डिप्लॉयड लिया था तो वहाँ भी पॉलन मदर सेल क्या था, डिप्लॉयड था। तो उसी तरह यहाँ अगर मेल प्लांट फोर एन है तो पॉलन मदर सेल भी क्या होगा, फोर एन, फोर एन होगा, ठीक है। इसके बाद पॉलन मदर सेल के अंदर क्या हुआ था, मियोसिस। तो मियोसिस होने के बाद वहाँ डिप्लॉयड था, तो मियोसिस के बाद सेल्स जो पॉलन ग्रेन फॉर्म हुए थे वो कैसे हो गए थे, हैप्लॉइड। बट यहाँ पे क्या है, टेट्राप्लॉइड यानी फोर एन है, तो जो पॉलन ग्रेन होगा वो कैसा होगा, टू एन होगा। क्लियर। और पॉलन ग्रेन में क्या होता है, माइटोसिस। माइटोसिस इक्वेशनल डिवीजन है, तो क्या फॉर्म होता है, मेल गैमेट, तो मेल गैमेट भी क्या होगा, टू एन। क्लियर। उसी तरह मेगास्पोर मदर सेल की बात करें तो जो प्लॉइडी, जो फीमेल प्लांट होगा की प्लॉइडी होगी वही मेगास्पोर मदर सेल का होगा, तो कितना है, टू एन, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, टू एन। अब इसके अंदर क्या होगा, मियोसिस, तो क्या फॉर्म होगा, मेगास्पोर मदर, मेगास्पोर, तो ये क्या होगा, एन यानी हैप्लॉइड। एंटीपोडल सेल्स जो मेगास्पोर वही antipodal cells N, female gamete भी क्या होंगे, एन। अब यहाँ जो इंपॉर्टेंट है वो ये जाइगोट या एम्ब्रायो। जाइगोट जो फॉर्म हो रहा है, जाइगोट कैसे फॉर्म हो रहा था, वन मेल गैमेट फ्यूज हो रहा था एग के साथ, तो क्या फॉर्म हो रहा था, जाइगोट। तो एग क्या है, हैप्लॉइड एन, और मेल गैमेट क्या है, टू एन, तो टू एन और एन फ्यूज होगा तो क्या हो जाएगा इसकी प्लॉइडी, थ्री एन, है ना। और अब आते हैं endosperm. endosperm की बात करें तो यहाँ पे जो पोलर न्यूक्लियाई वो as it is N plus N यानी टू एन, और जो, अ, मेल गैमेट है वो क्या है, टू एन, तो टू एन और टू एन फ्यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा endosperm, फोर एन। क्लियर। ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, जिस अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। सो, अ, ये फर्स्ट क्वेश्चन है। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है जो हम देख लेते हैं ताकि हमें क्वेश्चंस बनाना क्या हो जाए, आसान हो जाए। क्लियर। तो पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम सेकेंड क्वेश्चन हमारा डील करते हैं। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो बेस्ड है कि कहाँ कहाँ मियोसिस हुआ है। हम लोगों ने देखा है कि जो पॉलन मदर सेल था, पॉलन मदर सेल के अंदर मियोसिस होता था तो क्या फॉर्म हो रहा था, तो फॉर्म हो रहा था पॉलन ग्रेन, ठीक है ना। उसी तरह हम देखें मेगास्पोर मदर सेल के अंदर मियोसिस होता था तो क्या फॉर्म होता था, मेगास्पोर, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन ये है कि what will be the number of meiosis to form 200 seeds. 200 seeds form होने के लिए कितनी मियोसिस चाहिए, what is the number of meiosis. तो ये आप इन जनरल कैलकुलेट करके बता सकते हो, 200 सीड्स फॉर्म होंगे तो कितने मियोसिस होंगे, जो हमने तरीका पढ़ा है उससे आप बता सकते हो कैलकुलेट करके, बट ये टाइम टेकिंग है, तो एग्जाम में हमारे पास टाइम तो कम होता है, तो हम इसको, इन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कैसे करेंगे, इसके लिए हम कुछ फॉर्मूला यहाँ डील करेंगे, ठीक है ना। सो, यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि what will be the number of meiosis to form 200 seed in most of angiospermic plant and also in the member of Cyperaceae family. Cyperaceae family का कुछ अलग केस है जो कि आपका होमवर्क है, आपको पता करना है कि सिप्रेसी फैमिली में ऐसा क्यों होता है। आगे देखते हैं कि इसमें हम मियोसिस कैसे कैलकुलेट करेंगे और बाकी जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट है उनमें हम नंबर ऑफ मियोसिस कैसे कैलकुलेट करेंगे। सो, इसके लिए फॉर्मूला है, फॉर्मूला है देखिएगा कि number of, number of meiosis for seed formation. In general जो प्रोसेस हम लोगों ने पढ़ा है, आप बार-बार उसको लिख करके कि पॉलन मदर सेल में एक बार मियोसिस हुआ तो क्या फॉर्म हुआ, तो फॉर्म हुआ पॉलन ग्रेन। उसी तरह मेगास्पोर मदर सेल में एक बार मियोसिस हुआ तो क्या फॉर्म हुआ, क्या फॉर्म होगा, अ, मेगास्पोर। फिर वो दोनों फ्यूज़ करेंगे, फ्यूज़ करने के बाद क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा, तो उससे एम्ब्रायो, फिर उससे सीड। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो 200 सीड्स के बारे में, बट ये टाइम टेकिंग है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है, formula is N plus N by four, N plus N by four. ये फॉर्मूले के मदद से हम क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ मियोसिस कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ एन क्या है, तो N is number of seeds to be form, जितने सीड्स फॉर्म होने हैं उन सीड्स का नंबर है, ठीक है ना। So number of seeds to be form, तो यहाँ फॉर्म कितने सीड्स हुए हैं, 200। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 200 प्लस 200 बाय 4, क्लियर। तो जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, 250 मियोसिस, है ना। कितना होगा, 250 मियोसिस होगा, तो क्या फॉर्म होंगे, 200 सीड्स फॉर्म होंगे। क्लियर बात। लेकिन सिप्रेसी फैमिली के लिए हम क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, हम सिप्रेसी के लिए फॉर्मूला यूज नहीं करते हैं। इन सिप्रेसी फैमिली, सिप्रेसी फैमिली ये जो होता है is equal to two N, number of meiosis अगर हमको काउंट करना है तो ये हो जाएगा टू एन, एन सेम है तो टू एन क्या हो जाएगा, two into two hundred, that is four, four hundred meiosis. कितने मियोसिस, 400 मियोसिस। और ऐसा क्यों हो रहा है सिप्रेसी फॉर्म में, बाकी एंजियोस्पर्म से ये क्यों अलग है, ये आपका होमवर्क है कि आपको पता करना है कि सिप्रेसी फैमिली में ऐसा क्यों होता है। क्लियर। बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तो हम लोग डील करेंगे कि सिप्रेसी फैमिली में यहाँ हम ऐसा क्यों यूज कर रहे हैं। क्लियर। बाकी ये आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि अगर आप फॉर्मूला नहीं लगा रहे हैं, इन जनरल कैलकुलेट करके पता करना चाह रहे हैं तो आप पता करिए, आपको आंसर इतना ही मिलेगा। ये ट्रिक इसलिए बताया है क्योंकि ये आपको आसान होगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, क्योंकि एग्जाम में हमारे पास टाइम कम होता है, इसलिए हम इस, अ, तरीके से इस फॉर्मूले से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? सो विद दिस जो हमारा endosperm है वो एंड होता है। नेक्स्ट लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो हम डील करेंगे किससे, अ, जो एम्ब्रायो फॉर्म हुआ है, एम्ब्रायो से डाइकॉट्स में, मोनोकॉट्स में कैसे डेवलपमेंट होता है एम्ब्रायो के अंदर, उनको हम डिटेल में स्टडी करेंगे। क्लियर? सो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.